जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मजे में होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को दुनिया के सबसे शक्तिशाली जो मंत्र कहे जाते हैं ऐसे साबर मंत्रों के बारे में बताने वाला हूँ। एक ऐसा साबर मंत्र कि जो आपके रुके हुए काम को रॉकेट की गति से चला देगा। दोस्तों, साबर मंत्रों के बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये अत्यंत शक्तिशाली होते हैं और दूसरी बात यह है कि इन्हें सिद्ध करने की आवश्यकता नहीं होती है, ये स्वयं सिद्ध होते हैं। तो इसका मतलब ये निकला कि कोई भी व्यक्ति इन मंत्रों का डायरेक्ट यूज़ कर सकता है। अन्यथा कैसा होता है कि आपको मंत्रों को पहले सिद्ध करना पड़ता है, किसी मंत्र को सौ दफ़े, हज़ार दफ़े, दस हज़ार दफ़े, एक लाख दफ़े, ऐसे उन मंत्रों को आपको सिद्ध करना पड़ता है। और जबकि साबर मंत्रों के बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये स्वयं सिद्ध होते हैं। ऐसा माना जाता है कि साबर मंत्रों को स्वयं गुरु गोरखनाथ जी ने लिखा था और इनकी रचना में उनकी सहायता की थी नवनाथ चौरासी सिद्धों ने। तो इसमें कोई शंका नहीं है कि ये अत्यंत शक्तिशाली है, स्वयं सिद्ध हैं और आप इनका प्रयोग करेंगे तो इनका वार कभी भी खाली नहीं जाता। वशीकरण के बारे में काफ़ी साबर मंत्र सिद्ध हैं और इनका जिन व्यक्ति ने भी उपयोग किया है वे सारे ही व्यक्ति को उसमें सफलता मिली है। कामकाज यदि आपका रुक गया है, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, तो इसमें भी साबर मंत्र काफ़ी कारगर सिद्ध होते हैं। और जो जो व्यक्ति साबर मंत्रों का इस्तेमाल करता है, हर वो व्यक्ति को उसमें अचूक सफलता मिलती है। ऐसे ही एक साबर मंत्र के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि इस साबर मंत्र का यदि आप प्रयोग करते हैं तो आपका रुका हुआ काम, चाहे वो कोई भी काम हो, समझ लीजिए, ऐसा नहीं है कि आपके व्यापार का ही काम है, चाहे आपका कोई भी काम है, कोई व्यक्ति आपसे रूठ करके दूर चला गया है उसके बारे में आप सोचते हैं, कोई आपका कोर्ट कचहरी का काम है उसके बारे में आप सोचते हैं, आपका कोई नौकरी लगने वाली है नहीं लग रही है, इंटरव्यू हो गए हैं, कॉल लेटर नहीं आ रहा है, कॉल लेटर आ गया है, पोस्टिंग नहीं मिल पा रही है, ऐसा कोई भी काम है कि जो काम शुरू तो हो गया था लेकिन फिर रुक गया था, उसमें अब कोई हलचल नहीं हो रही है, यहाँ तक कि आपको लगता है कि यह काम अब नहीं ही बनेगा, ऐसे काम भी साबर मंत्रों से सिद्ध हो जाते हैं। तो ऐसा ही एक साबर मंत्र आज मैं आपको बताने वाला हूं कि इस साबर मंत्र के जरिए आप अपना काम अचूक कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुँचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ वह उपाय, वह मंत्र, वह साबर मंत्र कि जो आपके रुके हुए काम को या आपके बंद पड़े हुए काम को दौड़ा देगा। अब जैसा कि आपने पढ़ा होगा कि सवेरे उठते के साथ एक घूंट पानी पीकर यह आपको सिर्फ बोलना है। अब ये जो पानी है ये सवेरे पीना है, क्यों? क्योंकि जब आप सवेरे सो कर के उठते हैं उस समय आपका दिलो दिमाग, आपका शरीर, आपकी बॉडी एकदम निश्चल होती है, कोरे कागज़ की जैसी होती है। इस समय आप अपने बॉडी में, आपके दिलो दिमाग में जो कोई भी मैसेज फिट करेंगे वो मैसेज आपका पूरे दिन एक्टिव रहेगा और पूरे दिन आप उस काम के प्रति समर्पित रहेंगे और अंततः आपको उस काम में सफलता जरूर मिलेगी। दूसरी बात, आपको पानी पीते हुए यह बोलना है, क्यों? क्योंकि पानी आपके शरीर में 70% जो हिस्सा है वो पानी का होता है। ह्यूमन बॉडी में 70% जो हिस्सा है वो पानी का होता है और पानी पर सबसे ज़्यादा प्रभाव चंद्र का होता है। इसी कारण सर पूनम और अमावस्या के दिन मनुष्य का मन काफ़ी बेचैन, काफ़ी प्रसन्न या काफ़ी गुस्सेमय रहता है। जिस व्यक्ति की जैसी प्रकृति होती है वैसे भाव उसके बढ़ जाते हैं। तो जब आपका दिलो दिमाग बिल्कुल प्लेन है, पानी आपकी बॉडी का जो 70% हिस्सा है जो आपको ऊर्जा देता है, जो आपको शक्ति देता है, जो आपको पॉजिटिविटी देता है, और उसके साथ में यदि आप ये जो मंत्र है साबर मंत्र, इसको आप बोलेंगे तो आपके अंदर एक ऊर्जा दौड़ जाएगी और आप देखेंगे कि आपको सफल होने से फिर कोई नहीं रोक सकता। तो जो मंत्र है वो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको मंत्र क्या बोलना है। लेकिन जैसा मैंने बताया, आप बिस्तर से उठते हैं तुरंत ही आपको कुल्ला दतुन कुछ भी नहीं करना है। हो सके तो पानी अपने पास में ही रख करके सोएं एक, दूसरा हो सके तो तांबे के पात्र में रख करके सोएं, तीसरा हो सके तो एक घूंट की कोई आवश्यकता नहीं है, आप दो घूंट, आधा लीटर, एक लीटर भी पानी पी सकते हैं, जितना पीना चाहें उतना पी सकते हैं। ये वैसे भी आपके लिए लाभकारी है। हाँ तो दोस्तों, आपको बोलना क्या है वह मैं बता देता हूँ। उठ जाग मनवा, पानी की भांति राह बना, द्रुत गति से मेरा काम बना, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति, स्फुरो मंत्र ईश्वरी वाचा। ये आपको बोलना है और आपको एक घूंट पानी पी लेना है। जैसा कि मैंने पहले बताया, पानी आप जितना चाहे उतना पी सकते हैं, लेकिन कम से कम यह मंत्र बोल के आपको एक घूंट पानी पीना है। आपको नित्य ये काम करना है, एवरीडे आपको ये काम करना है। जब तक जो काम आपने हाथ में लिया है, जब तक आपका वो काम नहीं हो जाता तब तक आप इसको करें। आप देखेंगे कि आपने जितना भी बड़ा काम हाथ में लिया होगा, बहुत जल्द आपका वो काम सिद्ध हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।